तो सद्गरू, आप हमें जो बता रही हैं, उनमें से एक या दो ऐसी चीज़े बताईए, जो हम कल कर सकते हैं, जिन से हमारी जागरुकता, धारणा और विचार शीलता बढ़ेगी. ओ, तो आप कुछ घर ले जाना जाते हैं? जी, एक तरह से, पर कुछ ऐसा जो हमेशा बना रहें, ना कि ऐसा जो छूट जाए, क्योंकि हमने आपसे बहुत सी चीज़े सुनी हैं, हमने बहुत कुछ सुना है और मैं सोच रही हूँ कि कल में नया क्या करूंगी? देखिए, 26 अक्षर वाले ABC को सीखने के लिए, कम से कम अगर आपने भारतिये भाषाएं सीखी होती हैं, तो 54 अक्षर होते हैं, सिर्फ 26 अक्षरों को ठीक से लिखने में आपको कितना समय लगा? उन्हें सही क्रम में लिखना और उन्हें अपनी मर्जी से इस्तिमाल करने में कितना समय लगा? ओ, मैं, मैं आज भी सीख रही हूँ, काफी समय लगा कम से कम 3-4 साल, नियूंतब, वाक्य बनाना और उनका मन चाहे तरीके से उपयोग करने के लिए शायद 12-15 साल की शिक्षा लगी होगी, हाँ, तो आपने केवल कुछ शब्द सीखने के लिए इतना कुछ किया? वर्ड क्राफ्ट पर अपने अस्तित्व की मौलिक प्रकृती के बारे में कुछ जानने के लिए, जो आपको नए आयाम में ले जा सकता है, आप उसे दो मिनिट में जानना चाहते हैं, इतनी नाइंसाफी क्यों? नहीं, मैं दो मिनिट में सिर्फ शुरू करना चाहती हूँ ठीक है, तो शुरू कैसे करें? बस इतना कीजिए, आज बिस्तर पर जाने से पहले, हर घंटे, खुद को याद दिलाइए, अभी आठ बजने वाले आठ बजे खुद को याद दिलाइए, वाह, मैं अब भी जीवित हूँ नहीं, हसिये मत, आज रात सोने वाले कई लोग कल सुबह नहीं उठेंगे धर्ती पर दस लाग से ज्यादा लोग कल सुबह नहीं उठेंगे कल सुबह, मान लीजे आप जाग गए हाँ, किसे पता है? आप हमेशा सोचते हैं, मैं नहीं मरूँगा, कोई और मरेगा भयंकर बात है कल सुबह अगर आप जाग जाएं, तो पहले जांच लें क्या मैं वास्तव में जाग गया? जिन्दा हूँ? मैं अब भी जिन्दा हूँ, वाह आपको कुछ भी करने की जुरुवत नहीं है, चिल्लाना मत कम से कम एक बड़ी मुस्कान, ठेक है? मैं अब भी जिन्दा हूँ, दस लाग से अधिक लोग आज सुबह नहीं उठे पर यहां मैं जिन्दा हूँ, शांदार है या नहीं? आपके जीवन में सबसे बड़ी बात क्या है? आप अभी जीवित हैं, तो आप कल सुबह जिन्दा रहें, तो बस एक मुस्कान, वाह फिर शायद आपके जीवन में दो, तीन, चार लोग हैं, जो आपके लिए बहुत माहिने रखते हैं, बस उनकी जांच करें, वो और वो और वो और वो जीवित हैं, सब ही जीवित हैं, बहुत अच्छा अगर आज रात दस लाख लोग मारे गए, जो हर रात होता है, तो कम से कम एक करोड लोगों ने किसी ऐसे व्यक्ति को खो दिया, जो उनहें प्रिये हैं, पर उनमें से कोई भी ऐसा नहीं है, जो आपको बहुत प्रिये हैं, शांदार है या नहीं, एक और बड़ी मुस्कु अगर आप इश्वर के बारे में सोचते हैं, तो आप ब्रह्म में पढ़ जाएंगे। सिर्फ तभी आप वाकई इस जीवन की प्रकृति जानना चाहेंगे। जब आप जानते हैं कि आप अभी हैं और कल सुबह आप जा सकते हैं, तब आप जानना चाहेंगे, ये क्या है? ये है क्या? मैं अभी जिन्दा हूँ, पर कल सुबह जा सकता हूँ. इतने सारे लोग ज पिश्वास नहीं होता कि वो कहां चले गए। आपने इसके बारे में दस मिनिट सोचा और फिर आप बिजी हो गए। आपको SMS भीजना था, मेरे पिता मर चुके हैं। आप नश्वर हैं। अगर आप जानते हैं कि आप नश्वर हैं, तो अचानक आप कुछ दिनों में देखेंगे, आपके पास बेकार की बकवास करने का समय नहीं होगा। आप सिर्फ वही करेंगे जो आपके जीवन के लिए वाकई माइने रखता है। आपके पास किसी के साथ कोई बकवास करने का समय नहीं है। आपके पास केवल वही चीजें करने का समय होगा, जो आप करना चाहते हैं, जो आप वाकई अपने जीवन में करना चाहते हैं, और उसके अलावा कुछ नहीं। और यही आपको करना चाहिए क्योंकि समय बहुत सीमित है मैं चाहता हूँ कि आप जानें कि ये एक छोटा जीवन है अगर आप एक खुश व्यगती हैं तो अगर आप एक दुखी व्यगती हैं तो निश्चित रूप से एक लंबा जीवन है तो अगर आप खुश हैं, और अगर आप सौ साल भी जीते हैं, तो ये बहुत छोटा है, अगर आप दुखी हैं, तो आप कितना लंबा जीवन जीएंगे आप जानते हैं, तो ये बहुत ही छोटा जीवन है, आपको उसके इलावा कुछ भी नहीं करना चाहिए, जो आपके ल लगता है कि आप अमर हैं, वरना लोग कह रहे हैं, नहीं नहीं, मैं 80 तक जीवित रहूँगा, शायद 100 तक, तो मैं 70 की उम्र में ये करूँगा, जब मैं 75 साल का हो जाऊँगा, जब मेरा सारा काम हो जाएगा, तो मैं अपने पडोसी को देखकर मुस्कुराऊँगा, जब सं हम भी उम्र का आशिरवाद देता हूँ, पर ये संभव है, है ना, हर देन ये 10 लाख लोगों के साथ हो रहा है, तो कल सुबै क्या आप या मैं नहीं जा सकते, मैं पूछ रहा हूँ, हाँ या ना, अगर आप अपनी मृत्यू के प्रती सचेत हैं, तो जागरुख होना स्व सतर्कता, नहीं, आपको इन चीजों में फर्क करने की आवशकता है, मानसिक रूप से सतर्क रहने से, आप जीवन बहतर तरीके से चला पाएंगे, अगर मैं मानसिक रूप से सतर्क हूँ, तो मैं बहतर ड्राइव कर सकता हूँ, अपना काम बहतर कर सकता हूँ, कुछ और ब सवाल केवल ये है कि कितना जागरो? बहुत से लोग सोचते हैं कि अगर वे 50 प्रतिशत जीवित हैं, तो ये काफी अच्छा है. हाँ, आप 50 प्रतिशत पर जी सकते हैं. पर आपको ये समझने की जरूरत है. अगर हम किसी को यातना देना चाहते हैं, अगर आप किसी को यातना देना चाहते हैं, तो आप क्या करेंगे? आप उन्हें मार देंगे? मान लीजे कि आपको नरक में रोजगार मिला. मान लीजे आपको लोगों को प्रतारित करने का काम दिया गया तो आप क्या करेंगे? माज डालेंगे? हलो? नहीं, उन्हें आधा जीवित रखेंगे अगर आप उन्हें आधा जीवित रखते हैं तो उसे यातना कहा जाता है इसलिए अभी इसे आत्मयातना कहा जाएगा शायद आप कहीं और रोजगार पानी की तैयारी कर रहे हो क्योंकि दो या तीन साल की उम्र से ही लोग आपके माता पिता आपसे पूछते हैं बड़े होकर क्या बनोगे बेटा मैं एक इनसान के रूप में पैदा हुआ हूँ मुझे एक इनसान बनने का प्रयास करना चाहिए देखिए इस धर्ती पर हर जीवन चाहे वो एक पक्षी हो, एक कीड़ा हो, कीट, पक्षी, जानवर, पेड़, जो भी हो वे सभी एक पूर्ण जीवन बनने के लिए प्रयास कर रहे है एक कीड़ा, एक पूर्ण विक्सित कीड़ा बनने की कोशिश कर रहा है एक पेड, एक पूरा पेड़ बनने की कोशिश कर रहा है एक इनसान को भी एक पूर्ण मानव बनना होगा नई नई आप क्या बनेंगे का मतलब है आपको कैसी नौकरी मिलेगी तीन साल की उम्र से ये पागलपन इस वज़े से आया है क्योंकि इस देश की पिछली शताबदी इतनी गरीबी में कुजरी है लोग इतने वंचित रहे हैं उन्हें लगता है कि अगर उनके पास नौकरी नहीं होगी तो वे खाने ही पाएंगे ये गरीबी से भरी चेतना से आता है हमें आगे बढ़ना होगा वो पीड़ी गई अब ही अगर आपके दिमाग की कुछ कोशिकाएं काम कर रही हैं तो आप जीवन चला सकते हैं आपको किसी डिगरी की जुरुत नहीं है अगर आपके दिमाग की कुछ कोशिकाएं काम कर रही हैं तो आप जीवन चला सकते हैं आज ये कोई मुद्दा नहीं है। एक समय ऐसा था, जब ऐसा ही था, अब ऐसा नहीं है। इसे बदलने का समय आ गया है। सवाल ये है कि आप कैसे जिएंगे ना कि आप क्या बनेंगे। आपके जीवन का अनुभव कैसा होगा। क्या ये चरम अनुभव बन जाएगा या ये सिर्फ एक औसत बक्वास होगा। ये ही सवाल है। क्यूंकि जब आप इंसानी रूप में आते हैं तो कुछ भी होता है, वो काफी नहीं होता, कुछ और होने की जरूरत होती है। हाँ या ना, शायद आप सोचें कि आप अलग-अलग काम कर रहे हैं। जो आदमी मंदर जाता है, जो बार में जाता है, जो काम पर जाता है, जो दुनिया पर विजय पानी के लिए जाता है। वे सभी बस जीवन का एक बड़ा अनुभव चाहते हैं। कुछ लोग मॉल जाते हैं, कुछ लोग पीडियस जाते हैं, जैसे कुछ लोग सोचते हैं कि मंदर में फ्री में मिल जाएगा, इसलिए वे वहाँ जाते हैं। कोई दुनिया को जीतने के लिए जाता है, कोई शॉपिंग के लिए जाता है, ऐसा क्या है जो आप पानी की कोशिश कर रहे हैं, ये बस जीवन का एक बड़ा अनुभव पानी की कोशिश है, पर अगर आप अपने पास पूरी दुनिया भी इकठी कर लें, तब भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आपको बड़ा अनुभव नहीं मिलेगा, आपको बड़ा अनुभव तभी मिलेगा जब आपके देखने की शमता बढ़ाई जाए, अगर आपकी अनुभव करने की शमता नहीं बढ़ती, तो आपके आसपास सब कुछ हो सकता है, फिर भी आपका वे ये नहीं जानते कि समान कहां रखा जाए, सब कुछ लोगों के उपर गिर रहा है, लोगों के लिए जगा नहीं है, घर चीजों से भरा है, पर क्या इससे खुशी मिली है? नहीं, आप अपना भीतरी आनुभव बाहर से तैन नहीं कर सकते हैं, इसे भीतर से होना होगा, औ और आपका अनुभव जितना बड़ा है, आपका जीवन भी उतना ही बड़ा होगा, ना कि उतना जितना सामाजिक रूप से दूसरे लोग सोचते हैं, ये सामाजिक रूप से फायदिमन हो सकता है, पर ये जीवन के संदर्भ में काम नहीं करेगा, इसलिए जब हम जागरु तो अभी ये रौशनी मुझे अंधा कर रही है, अब अगर आप वोल्टेज कम करें, तो ऐसा होगा, ये बस उतना ही प्रकाशित करेगा, लेकिन वे चाहते हैं कि बस कुछ रौशनी हो जाए, इसलिए उन्होंने वोल्टेज बढ़ा दी, इसलिए अगर आप वोल्टेज क अगर आप थोड़ा और अधिक जागरुख हो जाते हैं, तो आपको कुछ और पता चल जाएगा, और अधिक जागरुख होंगे, तो कुछ और, ये सभी शब्द जुड़े हुए हैं, प्रग्ण, गुरु शब्द, ये सभी चीजें जुड़ी हुई हैं, क्यूंकि प्रग शब्द है, रूक आर्थ है मिटाने वाला, तो एक गुरु आपको कुछ सिखाने वाला नहीं है, वो आपको फिलोसफी देने वाला नहीं है, आपको विचार धारा देने वाला नहीं है, बस इतना है कि वो थोड़ा और प्रकाश देगा, थोड़े और प्रकाश का मतलब है इस हॉल में अंधेरा है और आप केवल पहली दो पंक्तिया देख पा रहे हैं और आप उन्हें नहीं देख पा रहे हैं अगर मैंने एक टॉर्च से रोशनी की तो आपने देखा ओ इतने लोग हैं ये एक पूरी दुनिया है पर मैंने टॉर्च बंद कर दी तो वहाँ कुछ है अब मुझे देखना है मुझे क्या करना होगा मुझे अपनी खुद की एक टॉर्च चाहिए ठीक है यही काम है मैं जिस घर में रह रहा हूँ वहाँ के बच्चे घोशना कर रहे हैं वे गुरू की तरह नहीं है वे गुरू की तरह बात नहीं करते दिखते नहीं है गुरू की तरह चलते भी नहीं है वे गुरू नहीं मुझे बहुत खुशी है मुझे सर्टिफिकेट मिल रहा है अब हर चीज जैसी है उसे वैसे ही देखने की बात करें तो क्यूंकि अगर मुझे यहां से गुजरना हो, तो बहुत सारे लोग हैं, विश्वास से भरपूर, आप भगवान में विश्वास करते हैं, ठीक है? मुझे पता है कि कॉपरेट जगत में, लोगोंने इसे मैं खुद पर विश्वास करता हूं बना लिया है. दोनों गलत हैं, वे अलग-अलग तरह का असर डालते हैं. देखिए विश्वास का मतलब क्या है? मूल रूप से विश्वास का आर्थ है कि आप जो नहीं जानते, उसे लेकर मैं नहीं जानता कहने के लिए तयार नहीं है. जो आप नहीं जानते, आप विश्वास कर लेते हैं अगर आप विश्वास कर लेते हैं, तो इससे क्या होगा? इससे आप में आत्मविश्वास आ जाएगा स्पश्टता के बिना आत्मविश्वास एक खत्रा है अभी मान लीजे मैं इन लोगों को नहीं देख सकता मेरी नजर साफ नहीं है पर मुझे बहुत विश्वास है मैं इन लोगों की बीच से गुजरने वाला हूँ आप जानते हैं कि मैं क्या करूँगा मैं हर किसी पर कदम रखूँगा और जाऊँगा क्यूंकि मेरे अंदर विश्वास है ऐसे कई लोग है अगर मेरी नजर स्पष्ट है तो मैं बिना किसी को छूए यहां से निकल जाऊँगा अगर मेरी द्रिष्टी स्पष्ट नहीं है और मुझे कोई विश्वास नहीं है तो मैं पूछूँगा क्रिपया कोई मुझे रास्ता दिखा सकता है पर आप मेरे पास कोई स्पष्टता नहीं है पर मुझे विश्वास है ये एक विनाशकारी प्रक्रिया है इसलिए ईश्वर पर विश्वास करना खुद पर विश्वास करना या किसी भी चीज़ पर विश्वास करना ये एक जूटी बात है आप खुद से जूट पोल रहे हैं ऐसी चीज़ के बारे में जिसे आप जानते नहीं समस्या क्या है? जो मुझे पता है पता है, जो मुझे नहीं पता नहीं पता इसमें क्या परिशानी है? अगर इतनी ये मानदारी आपके जीवन में आ जाती है बस ये समझ लीजिए, मैं जो जानता हूँ, वो जानता हूँ, जो मैं नहीं जानता नहीं जानता मैं किसी चीज़ पर विश्वास नहीं करता, ना ही किसी चीज़ पर अविश्वास करता हूँ, मैं हर चीज़ को देखने के लिए तयार हूँ, आप एक समझदार इंसान बन जाएंगे, और हर एक घंटे में आप खुद को याद दिलाएं कि आप नश्वर हैं, और एक मुस्क आट बज गए हैं, अब आप भी जीवित हैं, वाह, हम सभी जीवित हैं, और मिलकर जचन मना रहे हैं